तो आज हमारा लेक्षर नूमबर नाइन ट्रेग्नोमेट्री फांक्शन का तो इसमें हमारे पास है ट्रेग्नोमेट्रिक डिसी ओफ मल्टिपल एंगल्स इसमें हम पढ़ेंगे तो इसमें हमारे पास फार्मूली है कुछ तो चलो मारे पास इसले पहला फार्मूला है साइन टू ए एक स्टू क्या होगा तो साइन टू एक स्टू two sin a इंतू को से साइन टू यह का यह फर्मुला यह होता है और यह फर्मुला और यह होता है कि टू टैने अपां one plus 10 is sphere, ठीक है, और हमारे पास दूसरा फार्मूला है, cost होगे, cost to be cost to होता है, cost square है, minus sin square है, ठीक है, ये फार्मूला और होता है, 2, 1 इदर वजाएगा, 1 minus 10 is square upon 1 plus 10 is square है ठीक है, और इसका एक फार्मूला और देखो, सब्सक्राहे को तो टोड़ों क्यों मैंन तो टोड़ कि युन मानस ऑनिस मानन सफ्काहर है को पर कश छाएगा को कि वन मानस इसक्राह du खा अर टो टोड़ी है ठीक है तो हम्हारे पास यह क्रिम्नोमेट कोस्ट टुवे का चार फानौला है एक दो तूंद छार और स्च नहीं है ठीक है और कॉट टुवेकर स्टू कॉट स्टू कॉट स्टू कॉट है तो अब यह वारा फार्मूला कैसे आगा जब कॉट स्टू करेंगे फिर उसको और साल्व करेंगे तब आज है अगर आपको डेरिवेशन की जरूरत हो तो आप हमको कमेंट करें मैं इसका एक वीडियो इसका पूरा डियरिवेशन होता है निकल के आगा वश्य तो बस फार्मूला याद करेंडो जरू डेरिवेशन में क्या है डेरिवेशन वही मतर्ड़ जीतना सवाल लगा वही एक डिर बेसन ही तो ठीक है हमारे पास चौता मुटली होगा है साइन ठीका तो साइन था मैनस थी कॉछ एंटिक है और मारे पास सब्सक्राइब हो एंट्री एग है तो 10 3 वरेवर 3 10 a मैनस 10 क्यूब ए अपाँ 1-3 10 इंटिक है अमारे पास एठ फर्मूला और 3 एक है सब्सक्राइब करें तो इतना फार्मूला प्याद कर लिए चलो इसके बेजिस पर हम लोग कुछ क्यूशन देखते हैं तुम्हारे पास इसे क्यूशन नंबर एक है ठीक है तो इसमें मारे पास क्या गया रहे इफ साइन एक कोस टू टू पाइफ है वेर हमको जहां condition दिया है यह कहां से कहां है 0 से लेके 5 by 2 मतलब जब यह 0 से लेके 5 by 2 के पीच में तो तो हमको sign to a का value find करना है तो इसमें हमारे sign to a का value find करना है तो sign to a अब हम जानते हैं sign to a का फार्मूला क्या होता है 2 sign a into cause है तो हमको cause का value नहीं पता है सिर्फ sign a का value पता है तो जब sign a बराबर इतना दिया है तो हमें फार्मूला जानते हैं sign square a plus cos square equals to one होता है तो हमको cause find करना है तो cause a बराबर क्या हो जाएगा plus minus under root one minus sign square तो plus वाला लेंगे minus वाला है अब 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 रूट वाल मानस sign a इसका 49 हो जागा और इसका 25 तो cause एका value हमारे पास क्या जाएगा 524 तो स्वारा इसका पाण 24 नहीं आएगा 336 अपन 625 क्यों 25 25 25 25 हो जाएगा और इसका 2048 हो जाएगा अब इसमें 7 का मुटिपलाइ करेंगे तो 336 आजाएगा तो महारे पास final answer यह है और हमको इसमें दिया कि सब्सक्राइब एक पर दो जब बता दिए उसमें पार बढ़र के बता है चलो अगरा क्यूर्शन देखते हैं तो मारे पास यह से क्यूर्शन है कि कॉस्ट 10 डिगरी कि प्लस साइन डिगरी कि अपांट कोस्ट डिगरी मार इस को सब्सक्राइब गभाएब कै मेला कि थीं का मैं अब सब्सक्राइब है निर्घ यहांitar कैसे करने कि छेछ बढ़ tragedy बे दीन का मैंड ऐसे कर से करें है कर देन दीकिसे कि थी females निकिले करके प्रम में यृकि फाउवग ईतक्या तो इसको देखते हैं तो इसे आप कि एपड नेचे हम कोस्ट 10 डिगरी प्लस साइन 10 डिगरी से मल्टिप्लाई कर देते हैं तो तो यह क्या हो जागा मैं इसका होल स्कॉर हो जागा और यह कॉस्ट इसक्वार ही मैनिस साइक ऐसे प्लस बी ए माल्स बी ए स्वार्मूला जानते से स्फार माईर्स माईर्स करते है तो इस का इसका आ сюжत वश्ञार शाना स्फार में सरी 15 जलीदगी ट्री। जया टिक है तो मुझे सकने स्वार्मूला हो एक सपने स्ट अगर्स कौर्मूला को हो ओगे तो ख Nation का यह onions क्वार्मूला हो जागा हए तो अब देखो क्या है यह एग सकते हैं इसको हम क्या लेकस्के इसको साइन 90-70 लिख सकते हैं 20 को वैसे ही कॉस 90-70 लिख देते हैं तो इसको तोर देते हैं तो यह हमारे पास कैसे तूटेगा तो देखो इसको वहन को उतार लेते हैं वैसे हैं तो आब देखो 70 को लिख लेते हैं से 2 x 35 को कॉस्ट तूटेफ़ाइब 2 x 35 डिग्री का वैली क्या होगा है कॉस्ट टुए का फार्मॉलह हो जाएगा तो इस 35 को मनलो तो तो कॉस्ट टुए का फार्मॉलबह इस यह वाला हम लेंगे लैंगे मैं लिए में लिए कि क्रोस्त आने पर लंबा आएगा तो यह ही ले ले लेते हैं तो कॉस्ट इंटू तो तो fundamental हो जाएगा तो साइन से अभनते को कहलेगAST get the two sides the स्फाइफ इंतू अब्चस फो एक चला गया है अब तो हमारे पास के होगए और टू स्फाइफ अफॉस इसवाइफ अपान टू साइन स्फब्टि फाइफ इंतू कास्पाइफ टू से लगा ऊपर के वचा कॉस 35 अपान नीचे साइन 35 तो यह मारे पास क्या हो गया है कॉर 35 जो कि हमको प्रूप करना था ठीक है हेलो स्टुडेंट तो चलो फार्मूले पर बेश हम लोग कुछ क्यूशन देख लेते हैं तो जैसे मान लीजी मारे पास पहला क्यूशन है कॉस कारव पाई बाई एट find लग और फाय कारवा थ्री पाई बाई एट प्लस कॉस कारव सेवन पाई बाई रिए इसको टो हमको परूप करना है ठीक है तो चलो देख लेते हैं तो जोनों के स्यम उतार लेंगे इसे ही प्रसपोसश्वगर 3π x 8 प्लस कॉसष्वगर इसको 5π x 8 को 5-3π x 8 लिख सकते हैं क्योंकि जब 8π में इसे 3π जाएगा तो 5π पाई ही आएगा प्लस इसको कॉसष्वगर पाई मानेश 5-8 लिख सकते हैं ठेक है अब ये क्या होगा हमारे पास कॉस स्क्वाइर पाई बाई एट प्लस कॉस स्क्वाइर थ्री पाई बाई एट प्लस कॉस पाई मानस स्टम मानस कॉस टिटा लेकिन प्लस हो जाएगा स्क्वाइर करने पर प्लस 2 cos square 3 pi by 8 ठीक है अब देखिए इधर cos pi by 4 को क्या हम cos 2 into pi by 8 लिख सकते हैं अब देखो ये cos 2 एका फार्मूला होगा तो cos 2 ये बराबर क्या होता है 2 cos square a means pi by 8 minus 1 तो देखो अब इधर ले जाए तो cos pi by 4 plus 1 हो जाएगा equals to 2 cos square pi by 8 ठीक है और ऐसे है cos 3 pi by 4 को हम क्या cos 2 into 3 pi by 8 लिख सकते हैं अब ये cos 2 a का फार्मूला होगा तो cos 2 a is equal to क्या होता है 2 cos square 3 pi by 8 minus 1 अब minus 1 को देखिए जाने पर प्लस 1 हो जाएगा तो cos 3 pi by 4 plus 1 is equal to 2 cos square 3 pi by 8 हो जाएगा ठीक है अब देखिए इधर रखने पर हमारे value तो 2 cos square pi by 8 का value कितना है cos pi by 4 plus 1 अब ये क्या हो जाएगा cos pi by 4 plus cos 3 pi by 4 plus 2 हो जाएगा तो cos pi by 4 का value कितना है 1 by root 2 plus 2 ये cancel हो जाएगा हमारे पास sensor 2 हो जाएगा जो कि हमको प्रूब करना था तो चलो और question देख लेते हैं इस पर बेस्ट तो जैसे मारे पास कोई question है 1 plus sin 2a upon 1 minus sin 2a is equal to tan a plus pi by 4 का whole square ये ही हमको प्रूब करना है ठीक है तो 1 को हम क्या लिख सकते हैं sin square a plus cos square लिख सकते हैं plus sin 2a को 2 sin a into cos a upon इसको भी हम sin square a plus cos square लिख सकते हैं 1 को कि 1 is equal to sin square a plus cos square a होता है और sin 2a को minus 2 sin a into cos a अब देखिए sin a plus cos a का whole square का formula बन गया है ठीक है upon क्या होगा sin a minus cos a का whole square ठीक है अब देखिए ऊपर नीचे में cos square से divide करने पर तो ये क्या हो जाएगा sin a upon cos a minus cos a upon cos a का whole square होगा तो sin a upon cos a tan a हो जाएगा प्लस 1 हो जाएगा इसका whole square है और ये sin a upon cos a tan a cos a cancel हो जाएगा तो 1 बचेगा minus 1 का whole square अब देखिए tan a minus 1 का whole square ये 1 minus tan a का whole square लिख सकते हैं तो इसको हम क्या लिख सकते हैं 10 pi by 4 into 10 a उसका whole square है तो इसको क्या 10 किसका formula दा है 10 a plus 10 upon 1 minus 10 into 10 भी नहीं है तो 10 a plus pi by 4 का whole square हो गया ये जो कि हमको प्रूफ करना था तो चलो इस पर और question हम लोग देख लेते हैं तो जैसे हमारे पास question है कि sin 2a plus 2 sin 4a plus sin 6a is equal to 4 cos square a into sin 4a यहीं हमको प्रूफ करना हो तो चलो देखते हैं इसमें sin 2a plus 2 sin 4a है तो 1 sin 4a इसके साथ लिख लेते हैं हम लोग प्लस एक इसके अभी sin c plus sin d का फर्मूला बन गया तो इसको solve करने पर sin c plus sin d equal to क्या होता है 2 sin c plus d by 2 means 4a plus 2a by 2 तो उसका क्या हो जागा 3a into cos क्या हो जागा 2a minus 4a upon 2 तो cos minus से होगा और cos minus होके हम क्या cos से लिख सकते हैं क्योंकि हम फर्मूला आपको बताया थे cos minus theta is equal to cos theta होता है और sin minus theta is equal to sin theta minus sin theta होता है तो यहां पर यह क्या हो जागा cos से प्लस इसको भी ऐसे solve करने पर यह क्या हो जागा 6 plus 4 10 upon 2 5a into cos से हो जाएगा अब यहां पर 2 cos से कमल लेने पर तो 2 cos से कमल लेने पर क्या हो जागा है sin 3a plus sin 5a और sin c plus sin d का यहां भी फर्मूला लगा देंगे हम लोग तो sin c plus sin d is equal to क्या होता है 2 sin c plus d by 2 5 plus 3 8 upon 2 तो 4a हो जाएगा into cos क्या हो जाएगा cos A हो जाएगा ठीक है अब यहां पर इसको multiply कने पर क्या हो जाएगा cos square a into sin 4a जो कि हमको प्रूब करना था प्रूफ हो जाएगा